Hello students, myself Sandeep Chaudhary and welcome to Textile 2020. आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं Figuring with Extra Warp in Double Color. पिछले वीडियो में हमने देखा कि हम कैसे figure produce कर सकते हैं Extra Warp यांग का यूज़ करके Single Color में. आज हम पढ़ेंगे कि कैसे हम Double Color में अगर हमें figure produce करना है Extra Warp यांग को यूज़ करके तो वो कैसे produce कर सकते हैं? इसके लिए हम आज पढ़ेंगे इसकी requirements क्या क्या हैं? किस technique को यूज़ करके हम इसे produce कर सकते हैं? और इसका construction principle क्या है? और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीज़े और bell icon को प्रेस करके hold पे क्लिक कर लीज़े ताकि हमारे latest video का notification आपको सबसे पहले मिल जाए. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. तो पहले हम बात करते हैं कि एक्स्ट्रा वार प्यान को यूज़ करके अगर हमें figure produce करना है तो उसके लिए हमें क्या-क्या requirements चाहिए हैं loom के अंदर. सबसे पहली requirement है कि हमें इसके लिए एक एक्स्ट्रा वार प्यान के लिए हमें चाहिए. नॉर्मली हम loom के अंदर single beam use करते हैं लेकिन जब हम extra वार प्यान यूज़ करके figure produce कर रहे हैं तो हमें दो beam की जरूर पढ़ेगी. एक extra beam, extra वार प्यान के लिए हमें loom के अंदर चाहिए जो हमारी normal beam के नीचे या उपर हमें लगानी पड़ती है. इसके अलावा हमें single set weft का चाहिए क्योंकि ground वार और extra वार दोनों एक ही वार प्यान के साथ interlays करके design produce करते हैं. इसमें हम ground और extra वार प्यान की ratio generally one is to one रखते हैं. अगर हम चाहें तो one is to one के अलावा two is to one या two is to two की ratio लेकर भी figure produce कर सकते हैं. जनरली extra वार प्यान का use करके जो हम design produce करते हैं वो doby mechanism को use करके हम इसके अंदर use करते हैं. तो हमारी loom के अंदर doby shedding का होना जरूरी है अगर हम extra वार प्यान यूज़ करके figure produce कर रहे हैं. जैकार्ड mechanism का use generally इसके लिए नहीं किया जाता क्योंकि हर एक different design के लिए हमें harness की जो setting है वो change करनी पड़ती है जो काफी costly पड़ती है. इसलिए इसके अंदर हम generally doby design का use करते हैं जैकार्ड का use नहीं कर सकते हैं. हम extra वार प्यान के लिए low quality का यान यूज़ कर सकते हैं क्योंकि वो costly कम पड़ता है. cost को reduce करनी के लिए हम lower quality का यान extra वार प्यान में use कर सकते हैं. दो वार प्यान हम इसके अंदर use करते हैं एक ground fabric को produce करने के लिए और एक extra वार प्यान हम use करते हैं figure को produce करने के लिए. single set weft का हम use करते हैं. ground के लिए हम generally plain weave का use करते हैं क्योंकि उससे fabric को strength मिलती है और figure में float ज़ादा होते हैं. जो ground की जो plain weave है वो figure के floats को support करती है. fabric की strength को maintain करके रखती है. figure के अंदर हम कोई भी जो design या figure हम produce करना चाहते हैं वो weave ले सकते हैं. जो भी हम motif के अंदर weave लेंगे उसमें जितने number of warps हम use करेंगे हमारे design के अंदर उसके दो गुने warps हमें use करने पड़ेंगे. for example अगर हमारा motif 8 warps में complete हो रहा है तो हमें final design के अंदर 16 warps यूज़ करने पड़ेंगे. लेकिन अगर double color हम use कर रहे हैं तो उसके अंदर जो design है या जो motif है अगर उसके अंदर 8 warps हैं जिसमें से 4 second color के हैं और 4 first color के हैं तो हमें total 12 warps यूज़ करने पड़ेंगे. क्योंकि 8 ground के और 4 single color के और 4 double color के. ये कैसे कर सकते हैं ये सारी चीज़ें आज के lecture में हम discuss करेंगे. तो सबसे पहले हम एक figure या motif draw कर लेते हैं. इस motif के अंदर आप देख सकते हैं black color के अंदर first color है और blue color के अंदर second color है. जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम इसके अंदर figure प्रोड्यूस करने वाले हैं वो दो colors में है. first color हमारा black है, second color blue है. तो इन दो colors को यूज़ करके हमने ये motif draw किया है. ये motif हमारा 8 by 8 के अंदर हमने draw किया है. तो 8 वार प्यांस और 8 वैफ्टियान हम इसके लिए यूज़ किये हैं. 8 वार प्यांस होने के वज़े से हमने ground की जो weave ली है, वो one up one down ली है और इसके अंदर भी हमने 8 वार प्यान और 8 वैफ्टियान ली हैं. ताकि हमारी figure और हमारी ground weave आपस में एक दूसरे के साथ synchronize होके एक अच्छा final figure प्रोड्यूस कर सके. अब इसके अंदर double color है, इसलिए हमें जो motif का जो design है, उसको थोड़ा सा और segregate करना पड़ेगा, उसको अलग अलग वार प्यांस के अंदर divide करना पड़ेगा, क्योंकि same single वार प्यांस के अंदर दो color लेकर आना possible नहीं है, तो हम इन दो colors को divide करेंगे, वो कैसे करेंगे, आईए हम देखते हैं, तो यह हमारा motif है, इसमें single color जहां पर है, मैंने single color first वार प्यांस के अंदर single color है, इसको fill कर दिया है, second वार प्यांस के अंदर single color है, इसको fill कर दिया है, अब third वार प्यांस के अंदर two color है, तो इसको हमें divide करना है first color को और second color को, first color के लिए हम क्या करेंगे, जो third वार प्यांस के अंदर यह first color दे दिया हमने, अब जो हमारा second color है blue color में उसको हम next warp यान देंगे इसको अब ये जो single warp phases के अंदर दो color थे उसको हमने दो अलग-अलग warp यान में divide कर दिया first color के लिए लग second color के लिए लग same इसी तरीके से जहां पर भी दो color आ रहे हैं next fourth end के अंदर दो color आ रहे हैं तो हम पहले black color को f4 के अंदर डालेंगे अब fourth warp के अंदर ही जो दूसरे color है उसको हम next end के अंदर डालेंगे उसके बाद next में भी दो color हैं तो उसको भी हम divide कर देंगे same इसी method से उसके बाद next warp यान में भी दो color हैं तो इसको भी हम divide करेंगे उसके बाद last के जो दो वार प्यान है इनके अंदर single color है तो हमें इसको single color में डाल दिया तो जो third, fourth, fifth और sixth ये छो चार वार प्यान है इनके अंदर दो color थे तो हमने इनको total आठ वार प्यान में divide किया है one, two, three, four इसको हमने double कर दिया अलग-अलग color में तो three के दो होगे, four के दो होगे, five के दो होगे, six के दो होगे तो total आठ वार प्यान में हमने इसको divide कर दिया है ताकि हमारी जो beam है उसके अंदर हम इस order में ही वार प्यान ले सके और फिर design produce कर सके अब यह हमारा motive का design होगा जो total 12 ends के अंदर होगा और हमारा ground है जो 8 के अंदर होगा तो 12 plus 8 total हमें 20 वार प्यान्स final design का एक repeat तयार करने के लिए जरूरत पड़ेगी और दोनों के अंदर 8 weft हैं तो 8 weft यान के जरूरत पड़ेगी तो मैंने यह 20 by 8 का box तयार कर लिया है इसके अंदर हम दोनों weave को combine करके fill करेंगे final design को produce करने के लिए तो वही method है 1 is to 1 की ratio है जहाँ पर single color है वहाँ 1 is to 1 चलेगा और जहाँ पर double color है वहाँ पर यह दो हम लेकर चलेंगे कैसे लेके बनाएंगे वो हम देखते हैं 1 by 1 का जो end है वह हम इसके अंदर fill करेंगे उसके बाद second end के अंदर plane weave third end के अंदर दुबारा second color तो यह ratio जो हम लेके चल रहे हैं one ground one figure third जो हमारा ground का order है उसको हम fill करेंगे अब इसके बाद next जो figure के अंदर third end है जिसे हमने दो parts में divide किया है उसको fill करेंगे अब यहां पर जो next figure का end हम fill करेंगे जो second color के अंदर है यह हमने first color fill कर दिया अब second color जो है उसको हम यहां पर fill करेंगे तो यहां पर दो figure के end आ गए क्योंकि two colors में हम वार प्यान का use कर रहे है figure को produce करने के लिए उसके बाद next plane weave का जो fourth end है उसके बाद next figure का जो end है फिर figure का ही दूसरा end क्योंकि two color हमने यहां पर use किये हैं उसके बाद हमारा fifth end plane weave का उसके बाद दो figure के end हम उसी order में fill करेंगे उसके बाद इसी order में हम fill करते चले जाएंगे एक end हमने इसका लेना है एक end इसका लेना है जहां पर दो color आएंगे वहां पर हमें इसके दो end लेने है इसका एक end लेना है तो इस तरीके से हमें वन ग्राउंड वन फिगर वन ग्राउंड वन फिगर करते हुए हमारा पूरा डिजाइन फिल कर लिया इस मोटिफ और इस प्लेन वीव की हेल्प से यह हमारा final design बन के तयार है जहां पर figure के end है मैं उनको shaded कर रहा हूँ ताकि वो clearly visible हो तो यह जो figure हमने दो color में यहां पर motive के अंदर लिया था वो हमने transfer कर दिया इस पूरे weave design के अंदर और यह हमारा design तयार हो गया extra warpian figure in double color या figure in extra warpian in double color दो color में अगर हम extra warpian का यूज करके figure produce करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं अब design तयार होने के बाद हम इसका drafting plan और lifting plan तयार करेंगे तो drafting plan में हम वही rule follow करेंगे जिन ends की working same है उनके लिए एक heel shaft और जिनकी working अलग है उनके लिए दूसरी heel shaft इस order में करते हुए तो सबसे पहले हम देखेंगे plane weave हमारी जो plane weave है वो one, three, five, seven इन चारों ends में एक order है इनका same order है जैसा कि इसमें है one, three, five, seven इनका same order है तो इसके लिए हमने first heel shaft select कर ली क्योंकि ये same working है तो एक ही heel shaft ends को control कर सकती है उसके बाद two, four, six, eight जो दूसरे end है उनको भी हमने दूसरी heel shaft दे दी क्योंकि उनकी working same है अब हमें figure के joints हैं उनकी working देखनी हैं तो अगर आप ध्यान से देखेंगे इस figure के अंदर तो इसके पहले दूसरे और साथवे आठवे end की working same है आप ध्यान से देखेंगे तो तो पहला और दूसरा यहाँ पर है F1, F2, F7, F8 इन दोनों ends की और इन दोने ends की working same है तो इनके लिए हम एक single heel shaft use कर सकते हैं तो third heel shaft हमने दे दी इन ends को उसके बाद F3 और F6 इन दोनों ends की working same है क्या यह working इसमें भी same है इसमें same नहीं है क्योंकि हमने इसको segregate किया हुआ है तो अगर इस end की F3 की और F6 की working अगर हम देखें तो हम same कह सकते हैं इन दोनों ends की working अगर आप देखेंगे पहले दोनों में down है उसके बाद दोनों up है फिर down है फिर up है फिर down है मतलब इनकी working same है तो इनके लिए हम single heel shaft use कर सकते हैं उसके बाद next जो figure का end है इसकी और इसकी working same है 1, 2, 3 down, 2 up, 3 down तो इनके लिए हम same heel shaft use कर सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं next जो figure है हमारा figuring end है इन दोनों ends की working same है अब last हमारे जो दो end बचे हैं इन दोनों की working भी same है तो इनके लिए भी हम एक heel shaft use कर सकते हैं तो ये हमारा drafting plan तयार हो गया इस weave design के लिए इस तरीके से हमें drafting plan तयार करना है इस किसी भी weave design का या इस weave design का ये drafting plan हो गया अब drafting plan को use करके हम इसका lifting plan तयार करेंगे तो इस drafting plan का use करके हम lifting plan तयार करेंगे first heel shaft में जो ends है उनकी working हमें इसके अंदर fill करने है तो first heel shaft में 1,3,5,7 1 जो first end की working है वो हम इसके अंदर fill करेंगे उसके बाद second heel shaft में 2,4,6,8 इनकी जो working है second end की जो working है वो हम इसके अंदर fill करेंगे उसके बाद third heel shaft में first figuring end, second, seven, or eight इन ends की जो working है वो हम इसके अंदर fill करेंगे उसके बाद fourth heel shaft में F3 और F6 की जो working है वो हम fill करेंगे उसके बाद fifth heel shaft में जो in ends की working है वो fill करेंगे sixth heel shaft में जो in दोनों ends की working है वो fill करेंगे उसके बाद last heel shaft में ये जो end बच गए इनकी working फिल करेंगे तो ऐसे करते हुए drafting plan की मदद से हमने lifting plan तयार कर लिया तो ये हमारा figure with extra war plan in two color का design, drafting plan and lifting plan तयार हो गया इस तरीके से हम इसको तयार कर सकते हैं, इसको use कर सकते हैं I hope आपको ये weave design समझ में आया होगा अगर आपको ये video अच्छा लगा तो please इसे like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए आप हमें facebook पे follow कर सकते हैं, हमारा facebook page है textilehelp.org instagram पर follow कर सकते हैं textilehelp underscore official हमारी website विजिट कर सकते हैं textilehelp.org thank you so much for watching आपक कर सकते हैं आपको कर दो एम खको कर सकते हैं आपको gin